दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CB Singh. दोस्तों ये कहानी है दो दोस्तों की। एक गांव के दो दोस्त जो ढूंढ रहे थे कुछ धंधा, कुछ बिजनेस, क्या किया जाए एक्चुअली लाइफ में। उन्हें ये समझ में आया कि शायद डेयरी का धंधा सबसे आसान है और उन दोनों दोस्तों ने ये ठाना, ये डिसाइड किया कि हम डेयरी का बिजनेस करेंगे, डेयरी का धंधा करेंगे, पशुपालन का बिजनेस करेंगे। और दोस्तों उन दोनों दोस्तों ने, एक का नाम था राकेश और एक का नाम था मुकेश, उन्होंने अपना अपना बिजनेस स्टार्ट किया। पाँच पाँच दस दस पशु वो लेकर आए, गाय का धंधा उन्होंने स्टार्ट किया। उनको जो पता चला कि गाय में शायद ज़्यादा फ़ायदा है, ज़्यादा दूध देती है भैंस से, तो उन्होंने गाय कुछ रख ली और अच्छी नस्ल की वो गाय लेकर आए। अब जो राकेश था उसका हमेशा ध्यान रहता था कि ज़्यादा से ज़्यादा दूध का उत्पादन कैसे लिया जाए, और उसे ये लगता था, क्योंकि उसने स्टार्ट ही बिज़नेस जो किया था उसको ये लगता था कि ये शायद सबसे आसान होगा, इसीलिए उसने डेयरी का धंधा किया। अब वो जो उसके पास जो भी गाय थी, जो आठ दस गाय वो उसने ख़रीदी थी, तो वो हमेशा यही देखता कि आज कितना दूध का उत्पादन हुआ है, मिल्क कितना दिया है और बढ़ रहा है या घट रहा है, और वो निश्चिंत हो गया। अब उसने कुछ भी सीखने के प्रयास नहीं किए और धीरे-धीरे हुआ ये कि छः सात महीने में उसको प्रॉब्लम्स आनी स्टार्ट हो गई। उसके एनिमल्स ख़राब होने लगे, रिपीट होने लगे, मिल्क का प्रोडक्शन कम होने लगा और धीरे-धीरे करके वो निगेटिव होने लगा। उसको ये लगा कि शायद इस हमने गलत धंधे में हाथ डाल लिया और इसमें मुनाफा नहीं है, परेशान होने लगा। दूसरी तरफ जो मुकेश था, मुकेश ने भी यही सोच के स्टार्ट किया था कि ये बिज़नेस आसान है, लेकिन उसको दो तीन महीने के अंदर ये समझ में आ गया था कि ये बिज़नेस सिंपल तो है लेकिन आसान नहीं। तो उसने उसी टाइम इस बिज़नेस के बारे में, इस धंधे के बारे में और ज़्यादा सीखना स्टार्ट कर दिया। और जैसे जैसे उसको परेशानियां आना स्टार्ट हुई, वो और ज़्यादा सीखता रहा। उसने देखा कि अगर कोई बीमारी होती तो उसकी रोकथाम कैसे की जा सकती है। वैक्सीनेशन, टीकाकरण के बारे में उसने समझा कि अगर जो एफएमडी है या मुंह खुर, मुंह पका खुर पका जो बीमारी है या गलघोंटू है, इन खतरनाक बीमारियों को रोकने के लिए कौन-कौन से टीकाकरण होते हैं। उसने ये सीखने की कोशिश की कि ये गाय जो रिपीट होती हैं या जो बार-बार देखते हैं वो रिपीट होती रहती है, हम एआई कराते रहते हैं, तो इसका मूल कारण क्या है, क्या एआई में या आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में प्रॉब्लम होती है, तो मैं किस तरीके से एआई के बारे में नॉलेज लूँ कि हीट किस तरीके से हम डिटेक्ट कर सकते हैं, उसकी गर्मी को, ताकि हम सही समय पे उसमें सीमन डलवा सकें। उसने ये जाना कि मिनरल मिक्सचर की क्या इम्पोर्टेंस है, कौन-कौन से मिनरल्स इम्पोर्टेंट हैं, ज़रूरी हैं इस गाय के लिए, क्योंकि दूध का उत्पादन ज़्यादा है। तो उसने जैसे जैसे चैलेंजेस आते रहे वैसे वैसे वो सीखता रहा। उसने feeding के बारे में सीखा। उसने सबसे इम्पोर्टेंट काम किया जो राकेश ने नहीं किया था। ये सब राकेश ने नहीं किया था, वो उसको बस ये लग रहा था कि हमने गाय खरीदी है, बस अब हमें बैठकर इनका दूध बेचकर हमें बस पैसे गिनना है, जबकि ऐसा नहीं था। और मुकेश ने एक तरफ ऐसा किया कि जैसे जैसे उसको परेशानियाँ आती रहीं वो सीखता रहा, सीखता रहा। उसने रेगुलर मिनरल मिक्सचर का सिलेक्शन किया, उसका उपयोग किया और साथ में उसने सबसे बड़ी बात, उसको जब लगा कि कई बार मैं हीट मिस कर जाता हूँ गाय की, जो गर्मी में आती है तो मैं एआई का जो टाइम है वो मिस कर जाता हूँ, तो उसने रिकॉर्डिंग स्टार्ट की। और जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट की तो उसको पता चल गया कि मैं कहाँ गलती कर रहा था। सबसे पहले उसका जो फार्म था, जो गाय थी, उनकी कंसेप्शन रेट में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ, बहुत ज़्यादा सुधार हुआ। और जब इम्प्रूवमेंट हुआ कंसेप्शन रेट में, मतलब जो गाभिन होने वाले पशु थे उनकी संख्या बढ़ने लगी, तो वो धीरे धीरे करके उसका फार्म बढ़ता रहा, बढ़ता रहा और उसने पाँच साल के अंदर बहुत अच्छा मुकाम हासिल किया और आज उसका फार्म बहुत बड़े लेवल पे आ गया है। दूसरी तरफ जो राकेश था उसने अपने एनिमल्स धीरे धीरे कम करने स्टार्ट कर दिए और वो नेगेटिव हो गया और सभी को बोलने लगा कि इस बिज़नेस में फ़ायदा नहीं है। इधर जो मुकेश था वो लगातार सीखता जा रहा था और दूसरे लोगों के लिए उदाहरण बन गया कि किस तरीके से आपको कब क्या क्या करना है, और वो बहुत सारे farmers को समझाने लगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत बड़ा अंतर है राकेश में और मुकेश में। राकेश को लगता था ये आसान है, लेकिन जब उसने जब ये बिज़नेस स्टार्ट कर दिया और चैलेंजेस आने स्टार्ट हुए तो वो हताश हो गया। और दूसरी तरफ मुकेश था, उसको भी लगता था कि आसान है, लेकिन कुछ ही समय में उसको समझ में आ गया कि आसान कुछ नहीं होता, आसान चीज़ों को बनाना पड़ता है। और उसने मेहनत करनी स्टार्ट कर दी और उसके जो सक्सेस के जो प्रिंसिपल्स हैं, किस तरीके से हम डेयरी में सफल हो सकते हैं, उसने ट्रेनिंग्स लेनी स्टार्ट कर दी। उसने वैक्सीनेशन के बारे में समझा, उसने मिनरल मिक्सचर के बारे में समझा, उसने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन या कृत्रिम गर्भाधान के बारे में समझा, रिकॉर्डिंग के बारे में समझा और सारी चीज़ों को वो एक व्यवसायी की तरह, एक प्रोफेशनल की तरह करने लगा और उसका फार्म आगे बढ़ने लगा। अभी पोजीशन ये है कि राकेश का जो फार्म है वो बंद हो चुका है, उसको घाटा हुआ, और मुकेश जो है वो बहुत खुश है और उसकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आया कि लोग अब उससे अप्रोच करते हैं कि आप हमें आइए और हमारे फार्मर्स को भी समझाइए, या हम आपके यहाँ फार्म्स लेकर, फार्मर्स को लेकर आएंगे, वो उनको विज़िट कराएंगे ताकि आप उनको तौर तरीके समझा सकें। तो उसने अपना एक ट्रेनिंग सेंटर की तरह अपने आप को डेवलप कर लिया, क्योंकि उसको बहुत सारा प्रैक्टिकल नॉलेज हो चुका है और अब वो नई नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रहा है कि मैं feeding के लिए फीड किस तरीके से बनवा सकता हूँ, बना सकता हूँ, और टीएमआर क्या होता है, और चिलेटेड मिनरल्स क्या होते हैं, और बहुत सारी जो जो काफ रियरिंग के बारे में जानकारियाँ जुटा ली हैं उसने। अब इसका नतीजा ये हुआ है कि उसको एक इस तरीके का सेंस उसके अंदर डेवलप हो गया है कि वो एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया है और वो नेक्स्ट लेवल पे जाने को तैयार है कि मैं अब इस बिज़नेस को और बड़ा करके बहुत सारे farmers की मदद भी कर सकता हूँ, काफ तैयार कर सकता हूँ, मिल्क को प्रोसेस कर सकता हूँ। दोस्तों, ये जो दो दोस्तों की कहानी है, यही एक्चुअली सारी डेयरी इंडस्ट्री में आप देखेंगे हमें राकेश भी मिलेगा, हमें मुकेश भी मिलेगा। ये दोनों काल्पनिक नाम हैं एक्चुअली। आप लोगों को समझाने के लिए मैंने ये कहानी बनाई और मैंने आपको समझाने के प्रयास कर रहा हूँ कि हमें हर गांव में या हर जगह ऐसे लोग मिलेंगे जो हताश होंगे डेयरी को लेकर, और ऐसे भी लोग मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा उत्साहित होंगे इसके फ्यूचर को लेकर, क्योंकि आप देख रहे हैं इंडिया में बहुत तेज़ी से मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ रहा है, इसका कंजम्पशन बढ़ रहा है और ये मार्केट लगातार ग्रो कर रहा है। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आती जा रही हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि कैश का बिज़नेस है, आपके घर में डेली या दस दिन में या पंद्रह दिन में या महीने भर में आपके पास हर खर्चे के लिए आपके यहाँ पैसा आता है। आप अगर इसको सही ढंग से करते हैं, आपकी जो पर लीटर ऑफ जो मिल्क पर जो खर्चे हैं, एक लीटर पैदा करने पर, दूध पैदा करने पर जो खर्चे होते हैं, अगर आप खर्चे कम करते जाएंगे, दूध का उत्पादन बढ़ाएंगे, तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे आपको मुनाफा भी ज़्यादा होगा। बस एक चीज़ दिमाग में रखिए, सीखते रहिए, सीखते जाएंगे तो आगे बढ़ते जाएंगे, सीखते रहिए। और साथ में एक चीज़ दिमाग में रखिए, यह आसान नहीं है, यह कठिन है, लेकिन संभव है और बहुत सारे लोग कर रहे हैं, क्योंकि करना तो पड़ेगा। कोई भी काम आसान नहीं होता, आसान हम अपने कामों से उसको बना लेते हैं। दोस्तों, यूं ही प्यार बनाए रखिए, यूं ही रहिएगा साथ, क्योंकि हम करते रहेंगे बात और हमेशा लेकर आते रहेंगे सही, सटीक और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन। जय हिंद दोस्तों।